नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल A to Z mobile repairing में। आज आप जानेंगे mi note 5 pro में display light की प्रॉब्लम को हम कैसे आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और फिक्स कर सकते हैं और कैसे उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं कि एक्चुअल में जो फॉल्ट हमारे फ़ोन में है वो क्या है और किस तरह से उसे हमें फिक्स करना है। अगर सिमिलर आपका भी फ़ोन इसी तरह से जो है आइडेंटिफाई होता है या सेम इसी तरह का प्रॉब्लम आपके सामने आता है तो उसे भी आप इसी तरह से ही आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो में लास्ट तक और देखिए कि कैसे इसे हमें फिक्स करना है, कैसे इसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले हम इसे चेक कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या कंडीशन है इसकी। एक्चुअल में ये फ़ोन दोस्तों वाटर डैमेज है, कस्टमर का बोलना है इसने कहीं इसे दिखाया हुआ है, वो इसे रिपेयर नहीं कर पाया। और ये फ़ोन जब भी मेरे पास आया हुआ था तो ओनली वाइब्रेट हो रहा था और डिस्प्ले ग्राफिक्स आ रहा था बट display light नहीं आ रहा था। उसके बाद जब भी मैंने इसे थोड़ी देर के लिए चार्जिंग पर लगाया और चार्जिंग पर लगाने के बाद इसकी बैटरी डीप थी और लगाने के बाद ये फ़ोन डेड हो गया। डेड होने के बाद मुझे कुछ और भी काम इस पर करना पड़ा, उसका वीडियो मैंने नहीं बनाया हुआ है। और फिर मैंने इसे डेड रिकवर करने के बाद जो है फिर से इसकी लाइट बनाने जा रहा हूँ, लाइट रिपेयर करने जा रहा हूँ, उसी का वीडियो मैं आपको यहाँ पे देने वाला हूँ। तो फ़िलहाल मैं आपको स्क्रीन पे दिखाना चाहूँगा कि एक्चुअल में हमारे फ़ोन में जो दिक्कत आ रही है वो क्या है। देखिए अभी जो दिक्कत थी पहले वो सेम कंडीशन में आ चुका हमारा फ़ोन, इसे हमने डेड रिकवर कर लिया है। और ये हमारा फ़ोन देखिए चार्जिंग शो कर रहा है यहाँ पे और एम आई का लोगो भी आ रहा था चार्जर प्लग इन करने पे। हालांकि बैटरी हमारी जो है डिस्चार्ज है अभी, ज़्यादा चार्ज नहीं है। और आपको फिर से हम थोड़ा सा दिखा देते हैं कि ग्राफिक्स आ रहा है एक्चुअल में हमारे फ़ोन में। देखिए एम आई का लोगो भी आ रहा है। और आपको डिस्प्ले दिखाने के लिए हमने इसका स्टील जो है पीछे का रिमूव किया हुआ है ताकि आपको अच्छे से क्लियरली दिख सके कि डिस्प्ले ग्राफिक्स आ रहा है हमारे फ़ोन पे। तो अब मैं आपको बताना चाहूँगा, जब भी ये फ़ोन मेरे पास आया हुआ था उस समय तो ओनली वाइब्रेट हो रहा था और ग्राफिक्स आ रहा था, display light नहीं आ रही थी, जैसे कि ये भी सेम कंडीशन है इसी तरह से। और मैंने इसे थोड़ी देर के लिए चार्जिंग पे लगा कर छोड़ दिया। चार्जिंग पे लगाने के बाद ये सेट डेड हो गया, ऑफ हो गया, ऑन नहीं हो रहा था। और जब भी ये फ़ोन हमारा डेड हो गया, ऑन नहीं हो रहा था, तो हमने इस पर क्या काम किया वो उसका वीडियो तो काफ़ी लंबा हो जाता अगर मैं बनाता, क्योंकि काम बहुत ज़्यादा करना पड़ा। तो मैं आपको यहाँ पे सिर्फ बता देना चाहूँगा कि मुझे क्या करना पड़ा इसे ऑन करने के लिए। तो सबसे पहले मैंने इसके जो पी एम आई सी हैं, पी एम छः सौ साठ और छः सौ साठ एल दोनों आई सी, ये देखिए आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे, ये दोनों आई सी, इन दोनों को निकाल कर हमने रिवॉल्व किया। रिवॉल्व करने के बाद भी हमारा जो है सोल्यूशन नहीं हुआ, हमारा सेट डेड था, ऑन नहीं हुआ। फिर हमने सी पी यू को निकाल कर रिवॉल्व किया। फिर जब हमने सी पी यू को रिवॉल्व किया तब जाके हमारा फ़ोन जो है सेम कंडीशन में फिर से वापस आया, रिटर्न आया। और अब हमारे फ़ोन में लाइट का प्रॉब्लम है और इस लाइट के प्रॉब्लम को बहुत ही आसानी से कैसे हम सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे और कैसे इसका सोल्यूशन करेंगे, ये आपको हम दिखाएंगे और बताएंगे।
तो फ़िलहाल आप देखिए, ये जो आपका आउटपुट वोल्टेज है एलईडी display light का पॉजिटिव वोल्टेज, आप डिस्प्ले पर भी चेक कर सकते हैं, जहाँ पर आपका ए लिखा होगा display light की टिप्स पे, वहाँ पर वोल्टेज चेक कर सकते हैं डायरेक्ट। अगर आपको यहाँ पे डायोड पे ढूँढने में दिक्कत होती है कौन सा पॉजिटिव पॉइंट है आपका, कहाँ पे आउटपुट वोल्टेज आता है, ये देखिए आप वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। या फिर आपका जो डायोड यहाँ होता है लाइट सेक्शन में, उसका जो माइनस सिरा होता है, माइनस सिरे पे लगे हुए कैपेसिटर पर आप चेक कर सकते हैं, जो आउटपुट वोल्टेज होता है वहाँ पर आता है आपका, और वहाँ पे आपको बैटरी का वोल्टेज मिलना चाहिए बिना ऑन किए, यानी जब भी आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा, आपकी बैटरी कनेक्ट होगी, तो वहाँ पे आपको बैटरी का 3.7 वोल्ट आना चाहिए, यानी कि वीपीएस सप्लाई जो आपकी होती है डीसी टू डीसीआईसी के बाद की, वो वहाँ पे आनी चाहिए। ये देखिए, और ये जब भी ना आए तो आपका एक फ्यूजिबल कॉइल, सॉरी दोस्तों, फ्यूजिबल रजिस्टर वहाँ पे आपको मिलेगा कॉइल से पहले, यानी आपका लाइट बूस्ट कॉइल से पहले। ये देखिए बूस्ट कॉइल है हमारा, और ये कैपेसिटर है और डायोड यहीं पे लगा हुआ है। और ये देखिए वोल्टेज जो है हमें कैपेसिटर के आउटपुट पे जो मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है, वो फ्लैक्चुएट हो रहा है, कम ज़्यादा हो रहा है। तो ये हमारा रजिस्टर है, ये देखिए, ये देखिए रजिस्टर है हमारा, इसके आउटपुट सेक्शन ये है, ये इनपुट सेक्शन यहाँ देखिए 3.66 वोल्टेज मिल रहा है। और आउटपुट में देखिए, ये देखिए इसका आउटपुट है, यानी रजिस्टर का जो हमारा फ्यूजिबल रजिस्टर है, जीरो ओम्स की कार्बनिक रजिस्टर होती है। और इसका लगाने का पर्पज़ क्या होता है, जब भी हमारे आउटपुट सेक्शन में, जब भी कहीं पे लाइट सेक्शन में या लाइट आईसी में कहीं पर भी कोई भी शॉर्टिंग अगर होती है तो सर्किट सेफ रहे, जले नहीं, ख़राब नहीं हो, उसके लिए ये हमारा सर्किट को सेफ रखने के लिए रजिस्टर लगाया जाता है। ये रजिस्टर हमारा जो सर्किट को सेफ रखने के लिए जीरो ओम्स की फ्यूजेबल रजिस्टर लगाई जाती है, ताकि ये फ्यूज हो जाए, ख़राब हो जाए, उसके बाद हमारा फ़ोन में कहीं से भी किसी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम ना हो, नया प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, किसी बीमारी बढ़ ना हो, ट्रैक्स हमारे ख़राब ना हो, इस पर्पज़ से ये रजिस्टर जो है यहाँ पे लगाया जाता है। और जब भी ये आपका ख़राब हो जाएगा तो आपके आउटपुट सेक्शन के लाइट, लाइट की जो एलईडी की पॉजिटिव सप्लाई है, पॉजिटिव निगेटिव जो सप्लाई होती है आपकी, पॉजिटिव सप्लाई पे जो बैटरी का डायरेक्ट वोल्टेज जाना चाहिए 3.7 वोल्ट डायोड के थ्रू, कॉइल से होते हुए, डायोड के से होते हुए आपके आउटपुट सेक्शन पे जाता है वोल्टेज 3.7 बिना ऑन किए हुए, वो नहीं जाएगा, वो नहीं पहुंचेगा। तो आप समझ जाइएगा कि ये रजिस्टर कहीं ना कहीं से आपका ख़राब हो गया है या वीक हो गया है, या रजिस्टर पर वोल्टेज नहीं मिल रहा, या रजिस्टर के आउटपुट सेक्शन में लगे हुए कंपोनेंट शॉर्ट हो गए हैं जिसकी वजह से रजिस्टर ख़राब हो गया। तो ये सारी कंडीशन हो सकती हैं। और ऐसी जब भी कंडीशन आपके पास आती है तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आप चाहें तो यहाँ पे फ्यूजिबल रजिस्टर कहीं और से किसी भी पीसीबी से स्क्रैप से निकाल कर लगा सकते हैं, या फिर आप इसे जंपर की सहायता से शॉर्ट कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो सोल्डर की मदद से भी शॉर्ट कर सकते हैं, जैसा कि मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, आप देख पा रहे हैं। तो सेम इसी तरह से आपको शॉर्ट करना है। और कुछ मॉडल्स में आपकी ऐसी प्रॉब्लम होने के बाद आपका कॉइल भी ख़राब हो जाता है। कुछ मॉडल्स में जब भी ऐसी प्रॉब्लम होती है तो आपके आउटपुट सेक्शन में या कहीं ना कहीं शॉर्टिंग होती है, कोई ना कोई कैपेसिटर शॉर्ट होता है। तो आप जब भी इसे शॉर्ट करें तो शॉर्ट करने के बाद शॉर्टिंग वगैरह ज़रूर चेक कर लें। हालांकि मैंने पहले से चेक कर रखा है, जिसकी वजह से मैं यहाँ पे वोल्टेज नहीं चेक कर रहा हूँ या शॉर्टिंग नहीं चेक कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है अभी और कोई शॉर्टिंग नहीं है, रजिस्टर हमारा फ्यूज है और वो हमने चेक कर रखा है।
इसी वजह से प्रॉब्लम आ रही। अगर फिर भी नहीं होता है, किसी कंडीशन में कुछ मॉडल्स में आपकी लाइट नहीं आती है तो आपको कॉइल और आईसी पे काम करना होगा इसके बाद। तो फ़िलहाल हमारा फ़ोन जो है आप देख पा रहे हैं सही हो चुका है, यानी डिस्प्ले का लाइट जो है वो आ चुका है बहुत आसान तरीके से। हालांकि हमने इसके पहले तो इसको जो है बहुत सारा काम किया हुआ है, डेड कंडीशन से रिकवर किया हुआ है बहुत सारी चीज़ें, और वो हमने आपको बता भी दी, जानकारी भी दे दी। और उसका इत्तेफाक से मैं पूरा वीडियो नहीं बना पाया था, 20 से 25 मिनट का वहाँ पर वीडियो मैं बना पाया था, वरना उस वीडियो को भी मैं अपलोड करता। 20 मिनट का वीडियो हो चुका था, इस वजह से मैंने वीडियो शूट करना बंद कर दिया था, क्योंकि मेरी एक आदत है, मैं हाई जो है टाइम के वीडियो नहीं अपलोड करता। कोशिश करता हूँ कम से कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा सोल्यूशन प्रोवाइड करूँ और ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दे पाऊँ। तो फिलहाल हमारा फ़ोन आप देख पा रहे हैं display light आ चुकी है, कम्प्लीटली हमारा फ़ोन जो है ऑन हो चुका है। अब आपसे यही कहना चाहेंगे, अगर हमारा ये आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, और हमारे इस चैनल पर आप अभी तक नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे टिक कर दें, ताकि ऐसे ही आने वाले जानकारी भरे वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें और आपको सबसे पहले इनका नोटिफिकेशन मिल सके और आप उन वीडियो से भी कुछ ना कुछ सीख सकें और जानकारी ले सकें। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी नेक्स्ट जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। धन्यवाद दोस्तों एक बार फिर से आपका वीडियो को लास्ट तक और पूरा देखने के लिए।